नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा चिंतन की विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के अनुसार परिभाषा है। किसकी? चिंतन की विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के अनुसार परिभाषा है, यानी कि थिंकिंग की डेफिनेशंस। तो हम पहले देखते हैं कि सिल्वरमैन ने चिंतन के बारे में क्या बोला। किसने? सिल्वरमैन ने चिंतन के बारे में क्या बोला। तो सिल्वरमैन के अनुसार चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया है। कौन सी? चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया है जिससे जो हमें जो हमें उद्दीपनों क्या उद्दीपनों और घटनाओं के प्रतीकात्मक चित्रण, उद्दीपनों और घटनाओं के प्रतीकात्मक चित्रण के द्वारा समस्या समाधान का समस्या समाधान में मदद करती है। किसी समस्या का समाधान करने में क्या करती है? मदद करती है। किसके अनुसार? सिल्वरमैन के अनुसार। तो एक बार फिर से बोलेंगे, सिल्वरमैन के अनुसार चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया है जो हमें उद्दीपनों और घटनाओं के प्रतीकात्मक चित्रण के द्वारा किसी समस्या का सम, किसी समस्या के समाधान में मदद करती है। तो सिल्वरमैन का चिंतन सिल्वरमैन का चिंतन चिंतन के लिए क्या हो गया? की पॉइंट क्या हो गया कि सिल्वरमैन का चिंतन प्रतीकात्मक चित्रण के द्वारा प्रतीकात्मक चित्रण के द्वारा क्या करता है? समस्या का समाधान करता है। ठीक, इसके बाद हमारी अगली परिभाषा आएगी। अगली परिभाषा किसके अनुसार? मोइसिन के अनुसार। किसके अनुसार? मोइसिन के अनुसार। तो मोइसिन के अनुसार चिंतन समस्या संबंधी अव्यक्त व्यवहार है। समस्या समाधान संबंधी अव्यक्त व्यवहार है। किसके अनुसार? मोइसिन के अनुसार। चिंतन क्या? मोइसिन के अनुसार अव्यक्त व्यवहार है। कौन सा? समस्या समाधान संबंधी। जबकि सिल्वरमैन का था क्या? प्रतीकात्मक चित्रण द्वारा समस्या का समाधान। फिर इसके बाद गैरेट के अनुसार, गैरेट के अनुसार देखते हैं। तो गैरेट के अनुसार चिंतन एक प्रकार का अव्यक्त अव्यक्त व्यवहार और अदृश्य व्यवहार है। अव्यक्त और अदृश्य व्यवहार है जिसके जिसके सामान्य रूप जिसके सामान्य रूप प्रतीकों में प्रयोग किए जाते हैं। जिसके सामान्य रूप प्रतीक जिसके सामान्य रूप प्रतीकों में प्रयोग किया जाते हैं प्रयोग किए जाते हैं। तो प्रतीक क्या प्रतीक क्या हो गए हमारे हमारे विचार हो गए, जो हमारे पढ़ते हमारे जो कॉन्सेप्ट है यानी कि संप्रते हैं, और जो हमने विभिन्न प्रकार के जो हम विभिन्न प्रकार के चित्रण करते हैं यानी कि बिंब हो गए। तो किसके अनुसार? गैरेट के अनुसार चिंतन क्या? गैरेट के अनुसार एक चिंतन एक प्रकार का अव्यक्त और अदृश्य व्यवहार है जिसके माध्यम से सामान्य रूप में जिसको जिसके माध्यम से सामान्य रूप में प्रतीकों का प्रयोग करते हैं, जिसके माध्यम से सामान्य रूप में प्रतीकों का प्रयोग करते हैं। फिर इसके बाद रोस के अनुसार चिंतन, रोस के अनुसार रोस ने चिंतन की क्या परिभाषा दी? किसने? रोस ने चिंतन की क्या परिभाषा दी? तो रोस के अनुसार चिंतन मानसिक क्रिया मानसिक क्रियाओं का भावात्मक पक्ष है। क्या? रोस के अनुसार चिंतन मानसिक क्रियाओं का भावात्मक पक्ष है या मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक वस्तुओं से संबंधित मानसिक क्रिया है। मनोवैज्ञानिक वस्तुओं से संबंधित मानसिक क्रिया है। तो किसके अनुसार? रोस के अनुसार। तो रोस के अनुसार चिंतन क्या हो गया कि चिंतन एक चिंतन मानसिक क्रिया का भावात्मक पक्ष से, या तो मानसिक क्रिया का भावात्मक पक्ष से या मनोवैज्ञानिक वस्तुओं के मनोवैज्ञानिक वस्तुओं से संबंधित मानसिक क्रिया है। इसके बाद हमारी अगली परिभाषा आएगी। अगली परिभाषा है कोलसनिक के अनुसार। किसके अनुसार? कोलसनिक के अनुसार। तो कोलसनिक ने चिंतन के बारे में क्या कर क्या बोला कि चिंतन प्रतियों को फिर से संगठित करता है। चिंतन क्या करता है? प्रतियों को फिर से संगठित करता है। तो कोलसनिक के स से संगठित, कोलसनिक के स से संगठन, कोलसनिक के स से क्या हो गया? संगठन। यानी कि कोलसनिक के अनुसार चिंतन की परिभाषा क्या होगी कि चिंतन प्रतियों को फिर से संगठित करता है। फिर इसके बाद कॉमन और हेवमैन, कॉमन और हेवमैन ने चिंतन की परिभाषाएं बताई। क्या परिभाषाएं बताई? कॉमन और हेवमैन के अनुसार चिंतन की परिभाषाएं। तो कॉमन के कॉमन और हेवमैन के अनुसार चिंतन प्रति प्रतिमाओं, क्या प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रतियों, नियमों और अन्य मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़ तोड़ को क्या बोला? चिंतन बोला। किसने बोला? कॉमन और हेवमैन ने। किस क्या बोला कि मानसिक सॉरी प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रतियों, नियमों और अन्य अन्य मध्यस्थ मानसिक जोड़ तोड़ को क्या बोला? चिंतन बोला। किसने बोला? कॉमन और हेवमैन ने। फिर उसके बाद हमारी अंतिम परिभाषा आती है रायबर्न के अनुसार। किसके अनुसार? रायबर्न के अनुसार। तो रायबर्न ने चिंतन के बारे में क्या बोला कि चिंतन इच्छा संबंधी प्रक्रिया है। कौन सी? चिंतन इच्छा संबंधी प्रक्रिया है। क्या चिंतन इच्छा संबंधी प्रक्रिया है जो असंतोष के कारण प्रारंभ होती है? क्या होती है? जो असंतोष के कारण प्रारंभ होती है और प्रयास एवं त्रुटि के प्रयास एवं त्रुटि के आधार पर अंतिम स्थिति तक पहुंच जाती है। यानी कि भाई असंतोष हुआ, उसको पूर्ति करने के लिए हम क्या करेंगे? कुछ न कुछ कार्य करेंगे, तो प्रयास करेंगे, तो, तो उसमें प्रयास में हमारी त्रुटियाँ भी होगी, लेकिन हम धीरे धीरे अंतिम परिणाम तक पहुंच जाएंगे, जो क्या करेगा? इच्छा को संतुष्ट करेगा। तो रायबर्न के अनुसार चिंतन क्या हो गया? चिंतन इच्छा संबंधी प्रक्रिया है। रायबर्न के अनुसार चिंतन इच्छा संबंधी प्रक्रिया है जो असंतोष के कारण प्रारंभ होती असंतोष के कारण प्रारंभ होती है और प्रयास और त्रुटि के आधार पर अंतिम स्थिति तक पहुंच जाती है, अंतिम स्थिति को अंतिम स्थिति तक पहुंच जाती है और इच्छा को संतुष्ट करती है। Thank you.